Hello students, welcome back. Students, basic English पर बेस्ड आज का हमारा ये थर्ड डे वीडियो लेसन है। इससे पहले हमने Basic English series पर दो videos और भी अपलोड करी हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ आप जाकर के उन videos को देख लीजिए, क्योंकि आपको चीज़ें और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएंगी। आपको हर बार कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर आप कुछ जानते भी हैं तो भी उसमें कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो आपको शायद इससे पहले कहीं देखने को नहीं मिली होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Let's start the video. Students, आज के इस वीडियो लेसन में हम बात करेंगे सेंटेंस के बारे में कि सेंटेंस क्या होता है। तो बेसिकली सेंटेंस को हिंदी में वाक्य कहते हैं, ठीक है। किसी भी लैंग्वेज की सबसे शुरुआती चीज जो होती है वो होता है हमारा लेटर्स, और लेटर से बड़ा होता है वर्ड, और वर्ड से बड़ा होता है सेंटेंस, है ना। The group of letters which is meaningful is called word, यानी कि अक्षरों का वह समूह जो कि सही सही अर्थ देता है उसे हम वर्ड बोलते हैं। सपोज that BOOK, है ना, BOOK ये लेटर्स हैं, इसको सही क्रम में अरेंज किया गया है, सही ऑर्डर में अरेंज कर रखा है, तो इसका क्या मतलब निकल जाता है, तो उससे बनता है किताब। अगर इन्हीं लेटर्स को हम अलग अलग तरीके से OOBK, तो इसका कोई मतलब नहीं होगा, ठीक है। उसी तरह शब्दों का ऐसा समूह जिससे कोई मतलब निकलता है या उसको सही तरीके से सही ऑर्डर में अरेंज किया जाता है तो उसे हम सेंटेंस कहते हैं। कहता है a group of words which makes a complete sense, शब्दों का ऐसा समूह जिससे कि पूरा पूरा अर्थ निकलता है is called sentence, उसे हम कहते हैं सेंटेंस। जैसे रामू इसे Mukul was in Delhi, Mukul Delhi में था, है ना। सब्जेक्ट को हमने क्या किया, सही तरीके से सही अरेंज करके रखा। Do you know me, क्या आप मुझे जानते हैं? What is your name, आपका नाम क्या है? कम here, यहाँ आओ। मे गॉड ब्लेस you, भगवान तुम्हारा भला करे। How tall is she, वह कितना लंबा है। तो बेसिकली सुबह से लेकर के शाम तक जो कुछ भी हम बोलते हैं वो सेंटेंस ही बोलते हैं, ठीक है। अब उन्हें हमें समझना है कि वो सेंटेंस कौन सा है। जैसे वो आता है, वो जाता है, मैं नहीं जाऊंगा, हम लोग तुम्हारे दोस्त नहीं है, वो कितना लंबा है, है ना, तुम कितने बेवकूफ़ हो, क्या आप मुझे जानते हैं, ये सब जो कुछ भी है वो बेसिकली क्या है, सेंटेंसेस है। उस इन्हीं सेंटेंसेस को हमें समझना है कि सेंटेंस को तो कहता है there are 5 kinds of sentence. Sentence के 5 प्रकार होते हैं, 5 उसके काइंड होते हैं, है ना। कौन कौन सा है, तो assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence और Exclamatory Sentence. यानी कि कभी किसी का हम कुछ कहते हैं कि वह मेरा दोस्त है, है ना, वह मेरा दोस्त नहीं है। कभी हम अपनी बातों से प्रश्न पूछते हैं, क्या तुम मुझे जानते हो। कभी किसी पर हम गुस्सा दिखाते हैं, कभी किसी से हम रिक्वेस्ट करते हैं, कभी किसी से खुश होते हैं तो उसे हम दुआ देते हैं, या फिर उसे हम नाराज होते हैं तो क्या करते हैं, उसे अभिशाप यानी कि बददुआ देते हैं। अच्छा, कभी किसी भी चीज को देख करके हमें आश्चर्य होने लगता है, अरे ऐसा कैसे हो गया, या कभी किसी चीज पर हम घृणा व्यक्त करते हैं ना, एंगर व्यक्त करते हैं। तो इन सब से जो निकलने वाला सेंटेंस होता है उन सबको हम पांच भागों में कैटेगराइज करते हैं। पहला है हमारा Assertive sentence, जिसमें असर्ट करते हैं। दूसरा है हमारा Interrogative sentence, तीसरा है हमारा Imparative sentence, चौथा है Optative sentence, and the next one is the last one is Exclamatory sentence. चलिए हम देखते हैं, है ना, अलग अलग सबको। पहला है Assertive sentence. कहता है a sentence which makes a statement is called assertive sentence. ऐसा सेंटेंस, ऐसा वाक्य जिससे कोई स्टेटमेंट निकलता है, कोई कथन निकल करके आता है, ठीक है, कोई बात कही जाती है, है ना, अफर्मेटिव में या नेगेटिव में, हाँ या ना में, उसे हम बोलते हैं Assertive sentence. जैसे Raju is my friend, Raju मेरा दोस्त है, तो राजू एक वर्ड हो गया, is my friend, ये सब अलग अलग वर्ड्स हैं, उनको सही ऑर्डर में अरेंज किया गया है, तो उससे एक मतलब निकल करके आता है, Raju is my friend, Raju मेरा दोस्त है, है ना। Rohit is not in Patna, Rohit Patna में नहीं है, ठीक है। अच्छा, she is my best friend, वह मेरी सबसे अच्छी दोस्त है। I do not have a pen, मेरे पास पेन नहीं है। तो बेसिकली याद रखेंगे कि अफर्मेटिव सेंटेंस को, है ना, और नेगेटिव सेंटेंस को हम Assertive sentence बोलते हैं। यानी किसी भी चीज को अफर्म करते हैं या किसी भी चीज को हम डिनाई करते हैं, किसी भी चीज को हम बोलते हैं हाँ में या किसी भी चीज को हम ना में बोलते हैं, तो उसी को हम कहते हैं Assertive sentence, ठीक है। अगला है हमारा Interrogative sentence. कहता है a sentence by which a question is asked. एक ऐसा सेंटेंस, एक ऐसा वाक्य जिसके द्वारा हम क्वेश्चन पूछते हैं, प्रश्न करते हैं, उसे हम बोलते हैं Interrogative sentence. जैसे मान लिया do you know me, क्या तुम मुझे जानते हो, या फिर what is your name, है ना, तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा नाम क्या है। तो बेसिकली हमने क्या किया, हमने प्रश्न पूछा, हमने क्वेश्चन आस्क किया, तो उसे हम क्या कहते हैं, Interrogative sentence बोलते हैं। अब यहां पर देखेंगे कि प्रश्न भी दो तरीके से पूछे गए हैं। Do you know me, पहला है हमारा क्या तुम मुझे जानते हो, और what is your name, तुम्हारा नाम क्या है। There are two types of interrogative sentence. Interrogative sentence के भी दो टाइप होते हैं। पहला होता है यस नो क्वेश्चन, या फिर उसे हम बोलते हैं क्वेश्चन वर्ड, और दूसरा होता है WH question, या उसी को हम बोलते हैं WH family, है ना। पहला देखेंगे यस नो क्वेश्चन। कहता है the question which answer is given in yes और नो, ऐसा प्रश्न जिसका उत्तर हम हाँ या ना में देते हैं, हाँ या ना से देते हैं, उसे हम बोलते हैं यस नो क्वेश्चन, है ना। जैसे मान लिया मैं बोलूं are you doctor, क्या आप एक डॉक्टर हैं, तो बोलेंगे yes I am doctor, या फिर नो I am not, ठीक है। आपने पूछा क्या तुम एक डॉक्टर हो, तो इसका हिंदी हमेशा क्या से निकल करके आता है। तो जिस प्रश्न का हिंदी क्या से निकल करके आता है, यानी प्रश्न उसका क्या से पूछा जाता है, उसी को हम तो बोलते हैं क्वेश्चन वर्ड, उसी को हम बोलते हैं क्वेश्चन वर्ड, है ना, या फिर यस नो क्वेश्चन बोलते हैं, ठीक है। वाज रवि इन दिल्ली, क्या रवि दिल्ली में था? नो, he was not, नहीं वह दिल्ली में नहीं था। हमने आंसर किसमें दिया? यस और नो में दिया। कहता है it always starts with auxiliary verb और Helping verb. ये हमेशा ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू होता है या फिर Helping verb से शुरू होता है। और Helping verb जो होते हैं वो टोटल 24 होते हैं हमारे, है ना, जिसको हम ऑक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं, ठीक है। वो है हमारे is, am, are, was, were, do, does, did, have, has, had, है ना, shall, should, will, would, can, could, may, might, must, ought to, used to, need and dare. ये 24 Helping verbs होते हैं। ये हमेशा उस प्रश्न के, उस क्वेश्चन के शुरू में लगते हैं, है ना, English में। और उसकी पहचान ये है कि उस प्रश्न का जो हिंदी होगा वो हमेशा क्या से शुरू होगा और उसका जो आंसर होगा वो हमेशा हम हाँ या ना में देंगे। नेक्स्ट है हमारा WH question word, है ना, इसको हम WH question word बोलते हैं या WH family भी कहते हैं। The question which answer is not given in yes और no is called WH question word. ऐसा प्रश्न जिसका आंसर हम हाँ या ना से नहीं देते हैं उसे हम WH question word कहते हैं। यानी कि what is your name, तुम्हारा नाम क्या है, तो हाँ हाँ मेरा नाम अमन है, ऐसा हम बिल्कुल भी नहीं कहते हैं। अच्छा, ये हमेशा हिंदी के क्या से शुरू भी नहीं होता है, ये हमेशा नाउन या प्रोनाउन से शुरू होता है। अगर हम बोले what is your name, तो हम लिखेंगे तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा नाम क्या है। तो किससे शुरू हुआ ये? तुम्हारा से शुरू हुआ। तुम्हारा एक प्रोनाउन है जो कि पॉसेसिव प्रोनाउन है। My name is Aman, मेरा नाम क्या है? अमन है, है ना। वेयर do you live, तुम कहाँ रहते हो या आप कहाँ रहते हैं, तो ये किससे शुरू हुआ? तुमसे या फिर आपसे शुरू हुआ, ना कि क्या से शुरू होता है। और इसका आंसर हम हाँ या ना भी नहीं देंगे। तो बोला I live at Darbhanga या फिर I live in Darbhanga. At basically छोटे स्थानों के लिए लगता है। How is Rohan, Rohan कैसा है, है ना, रोहन कैसा है, किससे शुरू हुआ? तो नाउन से शुरू हुआ। किससे शुरू हुआ? तो रोहन। रोहन क्या है? एक नाम है, है ना। आंसर इसका हमेशा उसी के अकॉर्डिंग देंगे, वह अच्छा है, he is fine या is well वगैरह जो कुछ भी आप दे सकते हैं। It starts with 9 WH word. ये हमेशा 9 WH word से शुरू होता है। और 9 WH word जो है वो क्या है? तो वो है basically what, when, why, who, whom, whose, which, where और the next one is how, है ना। The next one is how, यानी कि कैसे। व्हाट मतलब क्या होता है, व्हेन मतलब कब होता है, व्हाई मतलब क्यों होता है, हु मतलब कौन, whom किसे, whose किसका, which कौन सा, where कहां, how कैसे। ये हमेशा WH word जो होता है वो इसी से शुरू होता है और उसका आंसर जो है वो हम उसी के अकॉर्डिंगली देते हैं। इसका साइन ये है कि कभी भी ये क्या से शुरू नहीं होता है और इसका आंसर हम हाँ या ना में नहीं देते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और हाँ, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।